प्रथम चरण का मतदान शुरू हो चुका है जिसमें पश्चिमी यूपी यानी जाट लेंड की 11 जिलो की 58 सीटे शामिल है इस चरण में गाजियाबाद, नौईडा, सर्धना, ठाना, भवन और केराना सहेत कई हाई प्रोफाइल सीटे हैं प्रथम चरण में कुल 623 उमीदवार हैं जिनकी चुनावी किस्मत का फैसला मतदाता करेंगे वहें चुनाव की शुरुवात होते ही प्रधान मंतरी नरीद्र मोदी समेत कई नेताओं ने ट्वीट करते हुए जनता से क्या कुछ अपील की है चलिए आपको दिखाते हैं चुनाव को लेकर प्रधान मंतरी मोदी ने कहा कि उत्ता प्रधेश विधान सब चुनाव में आज पहले चरण की वोटिंग है सभी मतदाताओं से मेरा अग्रे है कि वो कोविट डियमों का पालन करते हुए लोगतंत्र के इस पावन परव में बढ़ चड़ कर हिस्सा ले याद रखना है पहले मतदान विरजल पान प्यामोदी ने ट्वीट कर वोट देने की किया अपीब यूपे के मुख्यमत्री योगियाद इतिनाथ ने अपने ट्वीट में कहा आज लोगतंत्र के महायग्य का प्रथम जरण है आपके अमूली वोट किया हुती के बगए ये अनुष्ठान पूरा नहीं होगा आपका एक वोट अपराद मुक्त भय मुक्त दंगा मुक्त उत्तरप्रदेश की संकर्प को मजबूती प्रदान करेगा इसलिए पहले बददान फिर्चल पान तब अन्यकाब सीम योगी का ट्वीट आया सामने तो वही बस्पा सुप्रीमो मायावती ने भी ट्वीट किया प्यस्पी सुप्रीमो मायावती ने भी चुनाओं पर ट्वीट करते हुए लिखा कि ये फैसले की घड़ी है और जंता अपना सही वोट दे कर खुद उत्धार करेगी पर एक अच्छे और बैतर विकल्प के ल तो वही बस्पा सुप्रीमो मायावती ने भी ट्वीट करते हुए लिखा कि आज उत्तर प्रदेश में प्रथम चरण का मतदान जारी है यूपी की जनता विकास के साथ साथ सुरक्षा सम्मान पर वोट डाले वोट डालने की की अपील साथी बीजेपी के लिए वोट सामिच शादे वही जार्ट लैंड में पहले चरण की चुनावों की शिरुआत हो चुकी है जिसको लेकर कॉंगरस नेता राहुल गाधी का भी ट्वीट आया सामने राहुल गाधी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि देश को हर डर से आजाद करो बाहर आओ वोट करो वोट दिगजनेता जनता से अपील कर रहे है कि वो सबसे पहले वोट करें फिर अन्यकाम करें साथ ही अपने पक्ष में वोट करें की भी अपील करते हुए जनता से नजर आए तो उत्तर प्रदेश में चुनावों शिरू हो चुका है हलाकि पाच राज्यों में चुनावों है उ आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सर्च वाइब देख रहे हैं प्राइम टीवी सर्च